हलो ब्रिवेन इसके डिजाना में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में प्रिंसकर्ट ब्लाउच की कटिंग आउच चिचिंग करना मतांगे चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं अस्तर को डबल फोल में रख लेना है ब्लाउच के लंबा है स्वाड़े चौदएंच चौड़ाई है 11 इंच फोल्ड़ा इंच चौड़ाई है 5 आर्मूरक लंबा है याश चाहिक पांच इंच गलेफ धाइंच पर निसान लगा लेना एंप पराइब ऑपलार से कंपयों समी कर सकते हैं सीं नीचे के तरफ याफ यृ तरफ से धाइंच नीचे के तरफ से भाइंच यह बराबर रहेगा इस इंसान को इस इंसान से मिला लेना है, तो हाँ पर चोकोड बोक्स पर चुका है, चोकोड बोक्स पर हम गोलाई के सेब दे देना है, तो हाँ पर देख लिए गलेप निसान लग चुका है, अब नीचे की तरफ से 4 इंच पर निसान लगा लेना है, एक इंच का गयब दे द तो यहाँ पर गला कटिंग हो चुका है नीची की तरफ से कटिंग कर देना है इस्टरा कप्ड़ को टिंग करके इंका देना है उपर की तरफ से कटिंग कर देना है तो यहाँ पर देख लिए कटिंग हो चुका है इस तर को बबल में रख लेना है आपर कपड़ा ले ले कुटिंग कर देना है इस्ट्रा कपे को कटिंग करके निंकाल देना है तो आपको आकसी वला पाड बनाएंगे इस बुनों पाट को बगल में रख लीन है अपर कपड़ा ले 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 तो आपके जो पसीनर को स्रेट कर देना है यहांपर सिधा सिलाई लगा लेना है चारो तरप सी तरह से लाई लग्छुका है, बापकंपों कॉटिंग करके निकाल देना है। यहांपर कॉटिंग हो चुका है percentages में में ये कपिन नगे आपके साड़ी या ब्लाउज में जो मैस्क है वो आप लगा सकते हैं तो यहाँ पर देखिजी इसले लग चुक है धगे कटिंग कर देना है गलिप छोटे-छोटे कट लगा लेना है अब हैं पर पैपिन बैठा लेना है यह देखिजी इस तरीके से हैं यहाँ पर देखिजी इसले पैपिन बैठ चुक है इसले धागे कटिंग करके निकाल देना है अब यहाँ पर इस तरब से भी हम पैपिन लगा लेंगे कटिंग हो जुका है इसले कपे कटिंग करके निकाल कर छोटे-छोटे कट लगा लेना है और यहाँ पर इस तरब से पैपिन बैठा लेना है तो यहाँ पर देखिजी पैपिन बैठ चुक है इसले धागे कटिंग कर देना है इस पाड को बगल में रख लेना है अग euro पर देख लिजे पड़ेत था उसको अच्छी तरीकर पर श्रेट कर लेना ना फिर के चारो पतरब से स्वाशे लगा लेना है तो यहाँ पर देख लिजे चारो पतरब से लगाना है इसके लिए प्धांण docela तो यहाँ पर देख लिजिए सिलाय लग चुक है धगी कटिंग कर देना है आस्तर की चारोत रुप से सिलाय लगा लेना है तो यहाँ पर देख लिजिए सिलाय लग चुक है धगी कटिंग कर देना है इस्टक अपने कटिंग करके निकाल देना है तो यहाँ पर देख लिजी, कटिंग हो चुका है अब यहाँ पर ची तरीके स्टेट करके जो आइंड कर लेना है यह देख लिजी, इस तरीके से आधा इंच कपड़ा अंदर की तरफ से रहना चाहिए उपर के तरफ से पैपीन वाला पाट रहना चाहिए तो यहाँ पर देख लिजी, जो आइंड हो चुका है धागे कटिंग कर देना है तो यहाँ पर देख लिजी, कटोड़ी हमारा अच्छी तरीके से परफर्ट आ चुका है आप नीची की तरफ से अस्टर ले लिए अस्टर को डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से भ़ोई दागे करते हूए अगे की तरप से मं अक्सी वाल भाना बना लेना है एक तो, देखेँ जे स्थर के डबल फोल्ड में रख लेना है सिर्च आगे की स्थर को ची तरह से स्थर करके सिलाई लगा लेना है तो यहां पर देख लिजिए लग चुका है धागे कटिंग कर देना है इस टाकप पर कटिंग करके निकाल देना है अब इसको सीधा कर लेना है यह देख लिजिए इस तरीके से तो यहां पर देख लिजिए इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें पांच निसान लगा लेना है अ आप देखिये एक निसान हमारा बीच में ऊचुका है, अब इसके बीच में इस तरह से फोल्ड कर देना है और मची में ऊचुका है। अब आप अच्छी तरह की स्टिट करके अक्सी बना लेना है मसीन से। आप मसीन से लगा सकते हैं। तो आपर देख लिए तीन अक्सी मरब बन चुका है, दो अक्सी और बनाना है, अब उपर की तरफ से इस्टा कप्टे को जो है, अंदर की तरफ से जोइन्ड कर देना है, और हमारा लास्ट अक्सी बचा हुआ है, तो यहाँ पर देख लिजी, अक्सी बन के हमारा रेडी हो चुका है, तो यहाँ पर देख लिजी, एक पाठ हमारा कम्प्लीट तयार हो चुका है, तो कैसा लग रहा है, यहाँ पर देख लिजी, पप लगा के हम आपको दिख्या देते हैं, कि बहुत ही खुबसूरत बैड च हो चुका है तो यहाँ पर देख लिजिए मारा प्रेंस कट कंप्लीट हो चुका है